Hello friends, welcome to my channel learn with Mahi. आज हम डिस्कस करेंगे 27 फरवरी से 5 मार्च तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उनसे रिलेटेड फैक्ट्स भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखना और आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में बताएं। और आज के क्वेश्चंस की PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं Telegram Channel से। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, लिंक पर क्लिक करके आप ग्रुप ज्वाइन भी कर सकते हैं, वहां आपको सारी PDF एक जगह मिल जाएंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन is, महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाली खिलाड़ी कौन बनी है? So correct answer is D Shabnim Ismail. इन्होंने 32 मैचों में 43 विकेट लेकर यह रिकॉर्ड बनाया है। ये साउथ अफ्रीका की महिला क्रिकेटर हैं। इन्होंने सबसे तेज गेंद फेंकने का रिकॉर्ड भी बनाया है। इन्होंने 128 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से गेंद फेंकी है। Second question is, INS Sukanya आधिकारिक दौरे पर किस देश के पोर्ट पर पहुंचा है? So correct answer is C Sri Lanka. INS Sukanya Sri Lanka के कोलंबो पोर्ट पर पहुंचा है। श्रीलंका के प्रधानमंत्री दिनेश गुणवर्धने हैं और राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे हैं। श्रीलंका की करेंसी श्रीलंकाई रुपया है। श्रीलंका की दो राजधानी है, एक है कोलंबो और दूसरी है श्री जयवर्धनापुरा कोटे। श्री जयवर्धनापुरा कोटे श्रीलंका की प्रशासनिक राजधानी है और कोलंबो व्यापारिक राजधानी है। दिवंगत सीडीएस विपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगाई गई है। भारत ने आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत श्रीलंका को 50 बसें प्रदान की हैं। 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा। श्रीलंका के उपन्यासकार शेहान करुणातिलका के उपन्यास को 2022 का बुकर पुरस्कार मिला है। चीन को पछाड़कर भारत श्रीलंका के सबसे बड़े ऋणदाता के रूप में उभरा है। महावेली गंगा श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है। थर्ड क्वेश्चन is, Pusa कृषि विज्ञान मेले का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? So correct answer is D New Delhi. केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने इस मेले का उद्घाटन किया है।
फोर्थ क्वेश्चन इज़ किसे केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? So correct answer is C Jishnu Barua. PIB का प्रधान महानिदेशक राजेश मल्होत्रा को नियुक्त किया गया है। नासा ने निकोला फॉक्स को पहली बार एजेंसी की महिला विज्ञान प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है। फिक्की ने शैलेश पाठक को अपना महासचिव नियुक्त किया है। डायरेक्टर जनरल क्वालिटी एश्योरेंस का पदभार आर एस रीन ने संभाला है। संयुक्त राष्ट्र ने अफशा खान को कुपोषण समाप्त करने के अभियान हेतु प्रमुख पद पर नियुक्त किया है। फिफ्थ क्वेश्चन इज़ सातवां अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? So correct answer is A Bhopal. इस सम्मेलन का उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया है। सिक्स्थ क्वेश्चन इज़ कौन सा राज्य वैश्विक उत्तरदायी पर्यटन शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है? So correct answer is D Kerala. Kerala की राजधानी तिरुवनंतपुरम है और केरल के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान है। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन हैं। केरल में मंदिर में अनुष्ठान कर्तव्यों को पूरा करने के लिए रोबोटिक हाथी पेश किया गया है। मैनहोल साफ करने के लिए रोबोटिक स्केवेंजर्स का उपयोग करने वाला पहला राज्य केरल बना है। क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट केरल हाईकोर्ट बना है। केरल ने पहली राष्ट्रीय बीच सॉकर चैंपियनशिप 2023 जीती है। सेवेंथ क्वेश्चन इज़ किसे सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? So correct answer is B Rashmi Shukla. Rashmi Shukla 1988 batch की महाराष्ट्र कैडर की आईपीएस अधिकारी हैं। भारतीय टेलीफोन उद्योग के नए सीएमडी राजेश रॉय नियुक्त हुए हैं। भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल के रूप में राजीव रघुवंशी को नियुक्त किया गया है। जिनेवा में आईएलओ के बाह्य लेखा परीक्षक के रूप में गिरीश चंद्र मुर्मू को चुना गया है।
नीति आयोग का नया सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम को नियुक्त किया गया है। एट्थ क्वेश्चन इज, भारत के किस पड़ोसी देश ने सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ाने के लिए आईएसए के साथ समझौता किया है? So correct answer is C, Bangladesh. ISA is International Solar Alliance. Bangladesh की प्रधानमंत्री शेख हसीना है और करेंसी बांग्लादेशी टका है। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। मोहम्मद शहाबुद्दीन बांग्लादेश के 22वें राष्ट्रपति बने हैं। बांग्लादेश में वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन शुरू होगा। बांग्लादेश के क्रिकेटर रूबल हुसैन ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज तमीम इकबाल बने हैं। नाइन्थ क्वेश्चन इज, दुनिया का दूसरा सबसे मजबूत टेलीकॉम ब्रांड कौन सा बना है? So correct answer is B, Reliance Jio. पहले नंबर पर स्विट्जरलैंड का स्विसकॉम है और दूसरे नंबर पर रिलायंस जियो है और तीसरे नंबर पर यूएई का एटिसलाट बॉय है। टेंथ क्वेश्चन इज, पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? So correct answer is A, Assam. Assam के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा है और असम की राजधानी दिसपुर है। असम के गवर्नर गुलाब चंद कटारिया हैं। गुलाब चंद कटारिया ने असम के नए राज्यपाल के रूप में शपथ ली है। असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया है। असम सरकार ने मटियाबाग हवा महल का अधिग्रहण किया है। असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक पारित किया है। पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन सिलचर में किया गया। असम के मुख्यमंत्री ने बाजरा मिशन की शुरुआत की। इलेवेंथ क्वेश्चन इज, भारतीय वायुसेना ने किस देश में शिन्यू मैत्री अभ्यास में भाग लिया है? So correct answer is A, Japan. Japan की राजधानी टोक्यो है और करेंसी येन है। जापान के प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा हैं। भारत और जापान के बीच संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास धर्म गार्जियन शुरू हुआ है।
भारत जापान को पीछे छोड़कर वैश्विक स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बना है। भारत और जापान के बीच संयुक्त अभ्यास वीर गार्जियन 2023 संपन्न हुआ है। मालाबार एक्सरसाइज 2022 जापान में शुरू हुई है। ट्वेल्थ क्वेश्चन इज, किसने भारत का पहला एयर कूल्ड कंडेंसर चालू किया है? So correct answer is C, NTPC. NTPC is National Thermal Power Corporation. इसकी स्थापना 1975 में हुई और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके वर्तमान चेयरमैन गुरदीप सिंह हैं। Thirteen question is, next generation fuels पर आईआईटी मद्रास ने किस देश के साथ साझेदारी की है? So correct answer is B, Denmark. IIT Madras ISRO के लिए स्पेस फ्लाइट प्रशिक्षण मॉड्यूल विकसित करेगा। आईआईटी मद्रास ने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता है। नासा और आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने अंतरिक्ष स्टेशन में सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किया है। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने आईआईटी दिल्ली में आईइन्वेंटिव का उद्घाटन किया है। भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए आईआईटी मद्रास ने नीलेकणी केंद्र लॉन्च किया है। आईआईटी कानपुर ने निर्माण त्वरक कार्यक्रम शुरू किया है। फोर्टीन्थ क्वेश्चन इज, कौन दूसरे बी ट्वेंटी कार्यक्रम की मेजबानी कर रहा है? So correct answer is C, Aizawl. Fifteenth question is, Bola Tinubu किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? So correct answer is D, Nigeria. Nigeria की राजधानी अबूजा है और करेंसी नाइजीरियाई नाइरा है और नाइजीरिया के राष्ट्रपति ओलुसेगुन ओबासांजो हैं। निकोस क्रिस्टोडोलाइस साइप्रस के नए राष्ट्रपति बने हैं। मैनुएला रोकाबोटे इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त हुई हैं। चेक गणराज्य के नए राष्ट्रपति पेट्र पावेल बने हैं।
लियो वराडकर आयरलैंड के दूसरी बार प्रधानमंत्री चुने गए हैं। डोरिन रिशियन को मोल्डोवा का नया प्रधानमंत्री चुना गया है। डीना बोलुआर्टे पेरू की महिला राष्ट्रपति बनी है। कासिम जोमार्ट टोकायव को कजाकिस्तान का फिर से राष्ट्रपति चुना गया है। सिक्सटीन क्वेश्चन इज़ अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष पर एक मल्टीमीडिया प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया है? So correct answer is A Goa. Goa की राजधानी पणजी है और मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं। गोवा के गवर्नर पीए श्रीधरन पिल्लई हैं। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने गोवा में आर्द्र भूमि बचाओ अभियान शुरू किया है। गोवा सरकार ने the vision for all school eye health कार्यक्रम शुरू किया है। भारत के दूसरे सबसे लंबे केबल स्थित आठ लेन जुआरी ब्रिज का उद्घाटन गोवा में हुआ। नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का उद्घाटन गोवा में हुआ। तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव गोवा में हुआ है। गोवा के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री देव दर्शन यात्रा योजना का अनावरण किया है। अंतर्राष्ट्रीय लुसोफोन महोत्सव गोवा में आयोजित किया जाएगा। सेवनटीन्थ क्वेश्चन इज़ किस देश के प्रधानमंत्री आठवें रायसीना डायलॉग में मुख्य अतिथि होंगे? So correct answer is C Italy. Italy की राजधानी रोम है और करेंसी यूरो है। और इटली की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी है। एटीन क्वेश्चन इज़ किस कंपनी ने अपना नया लोगो अपडेट किया है? So correct answer is A Nokia. Nineteenth question is Qatar Open tennis 2023 का टाइटल किस खिलाड़ी ने जीता है? So correct answer is B Daniil Medvedev. Carlos Alcaraz सबसे कम उम्र में विश्व नंबर वन एटीपी खिलाड़ी बने हैं। कार्लोस अल्कराज ने 2023 अर्जेंटीना ओपन खिताब जीता है। नोवाक जोकोविच ने छठा एटीपी फाइनल्स खिताब जीता है। आईटीटीएफ के एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय शरत कमल बने हैं।
स्विट्जरलैंड ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर पहला बिली जीन किंग कप जीता है। ट्वेंटियथ क्वेश्चन is, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पूर्वोत्तर के पहले संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का अनावरण किया है? So correct answer is A Assam. Twenty first question is, किस देश का एचएमआई समूह उत्तर प्रदेश में बहत्तर सौ करोड़ रुपए का निवेश करेगा? So correct answer is A Japan. Twentieth question is, किस देश में आयोजित होने वाले अभ्यास कोबरा वॉरियर में आईएएफ भाग लेगी? So correct answer is B Britain. Britain के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक हैं और ब्रिटेन की राजधानी लंदन है और करेंसी पाउंड स्टर्लिंग है। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को यूके के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित किया गया है। जागृति यादव एक दिन के लिए भारत में यूके की उच्चायुक्त बनी है। यूके ने अमीरों के लिए कर में कटौती के प्रस्ताव को रद्द कर दिया है। लंदन में दादा भाई नौरोजी के घर को ब्लू प्लैक सम्मान मिला है। क्यूएस द्वारा जारी बेस्ट स्टूडेंट सिटी इंडेक्स 2023 में लंदन शीर्ष पर रहा है। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन is, सरकार ने किस देश की सीमा के पास 3.9 अरब डॉलर की पन बिजली परियोजना को मंजूरी दी है? So correct answer is D China. China के राष्ट्रपति शी जिनपिंग है और राजधानी बीजिंग है। चाइना की करेंसी रेनमिनबी है, जिसे चीनी युआन के नाम से भी जाना जाता है। चीन ने संचार उपग्रह झोंगशिंग 26 का प्रक्षेपण किया है। चीन ने अमेरिका में अपने दूत चिन गांग को नया विदेश मंत्री बनाया है। वैज्ञानिक पत्रों के प्रकाशन में चाइना शीर्ष पर रहा है। चीन ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मेंगटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है। चीन ने कोविड के खिलाफ पहला इनहेलेबल वैक्सीन लॉन्च किया है। विश्व में मछली के उत्पादन में चाइना शीर्ष पर रहा है।
Twenty fourth question is Pepsi ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? So correct answer is D Ranveer Singh. Puma India ने हरमनप्रीत कौर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। रियल इलेवन का ब्रांड एम्बेसडर कुलदीप यादव को नियुक्त किया गया। स्केचर्स इंडिया ने कृति सेनन को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। नवी टेक्नोलॉजी ने एम एस धोनी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। यूनिसेफ इंडिया के बाल अधिकारों का एम्बेसडर आयुष्मान खुराना को नियुक्त किया गया है। प्रमुख एडटेक कंपनी बायजूस ने लियोनेल मेसी को एजुकेशन फॉर ऑल पहल का ग्लोबल एम्बेसडर नियुक्त किया है। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम ने निखत जरीन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। फीफा 2022 में रणवीर सिंह को भारत का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। मिंत्रा ने रणबीर कपूर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन इज़ राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव का चौदहवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? So correct answer is C Bikaner. इसका आयोजन केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा किया गया। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन इज़ किसने निवेश के प्रस्तावों पर चर्चा करने के लिए पहली आई टू यू टू उप मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी की है? So correct answer is D UAE. UAE की राजधानी अबू धाबी है और करेंसी यूएई दिरहम है और राष्ट्रपति मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान है। यूएई के प्रधानमंत्री ने अल मिनहाद शहर का नाम बदलकर हिंद शहर किया है। आर्टन कैपिटल द्वारा जारी दुनिया के सबसे मजबूत पासपोर्ट की सूची में यूएई शीर्ष पर रहा है। यूएई ने पहली ग्लोबल मीडिया कांग्रेस की मेजबानी अबू धाबी में की है। इकतालीसवें शारजाह अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेला यूएई में हुआ है। मालाबार गोल्ड्स ने व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते के तहत यूएई से 25 किलो सोने का आयात किया है। बाईसवां विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन दुबई में हुआ है।
Twenty seventh question is, किस देश ने छठी बार महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीता है? So correct answer is A Australia. Australia की राजधानी कैनबरा है और करेंसी ऑस्ट्रेलियाई डॉलर है। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीस हैं। जासूसी चिंताओं को लेकर ऑस्ट्रेलिया अपने कार्यालयों से चाइनीज कैमरे हटाएगा। ऑस्ट्रेलिया ने अपनी करेंसी से ब्रिटिश राजशाही की तस्वीरें हटाने की घोषणा की है। ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेटर बेलिंडा क्लार्क ने खुद अपनी मूर्ति का अनावरण किया है। वीना नायर को ऑस्ट्रेलिया में प्रधानमंत्री पुरस्कार मिला है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन इस लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कहा 19वें वार्षिक सीपीए सम्मेलन का उद्घाटन किया है? So correct answer is B Sikkim. Sikkim की राजधानी गैंगटॉक है और मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग है और सिक्किम के गवर्नर लक्ष्मण प्रसाद आचार्य हैं। सिक्किम के मुख्यमंत्री ने मेरो रुख मेरो संतति नामक पहल शुरू की है। सिक्किम सरकार ने अम्मा और बहिनी योजना की पहल की है। 16 मई को सिक्किम स्थापना दिवस मनाया जाता है। ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन इज, किस देश के डेजर्ट फ्लैग एट अभ्यास में भारतीय वायुसेना भाग लेगी? So correct answer is C UAE. Thirtieth question is, किसने 2023 का मार्कोनी पुरस्कार जीता है? So correct answer is B Hari Balakrishnan. ये कंप्यूटर साइंस के वैज्ञानिक हैं। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया है। यूनेस्को शांति पुरस्कार से एंजेला मर्केल को सम्मानित किया गया है। राखी कपूर ने नाउ यू ब्रीथ के लिए गोल्डन बुक्स अवार्ड 2023 जीता है। म्यूजिक कंपोजर रिकी केज ने प्रतिष्ठित ग्रैमी अवार्ड 2023 जीता है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए ऑस्कर नामांकन पाने वाली पहली एशियाई एम योहो बनी है।
अंबिका सुथन मंगड़ ने ओडक्कुझल पुरस्कार जीता है। Thanks for watching my video. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें। Thank you.